गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल दे नेक्स्ट लेवल में दोस्तो सुबह के साड़े आठ बच चुके हैं और समय हो चुका है आप लोगों के फिजिक्स के 25 important questions को पढ़ने का I'm sorry आज मेरी आवास थोड़ी सी धीमी है because I'm not fit anyways चलिए आज स्टाट करते हैं physics के part 9 को ठीक है कल की वीडियो जितनी भी आई थी दोस्तो थोड़ी लेट से आई थी मेरी तबियत थोड़ी सही नहीं थी उस वज़े से तो ये रहे part 9 और मैं आप लोगों को से कहता हूँ कि अगर कल की वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसे जरूर से देखें उसमें भी questions का collection बहुत ही बहतरीन है कुछ बच्चों का कहना था कि sir question का level थोड़ा बढ़ा ही है ओके आज से जो questions का level होंगे दोस्तो वो high level के questions होंगे तो आप कह सकते हैं कि part 9 में मैंने tough questions का collection किया है ठीक है आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगो schedule बता देता हूँ कई बच्चेश में भी confused रहते हैं मेरी physics की वीडियो सुबह 8.30 में आ जाती है chemistry की वीडियो दोपर के 2 बज़े और biology की वीडियो सामके 6 बज़े तक आ जाती है 10-15 minute उपर नीचे time का variation हो सकता है दोस्तो तो आपका करते हैं दोस्तो इस प्रकार के बल को कहा जाता है सवसंजक बल मैंने अपनी पिछली वीडियो में से explain भी किया था और अगर यदि question पूछा जाए दो विभिन पदार्थों के द्वारा अलग अलग पदार्थों के द्वारा यदि बल लगाया जागा एक दूसरे को उपर तो वो हो जाएगा आज संजक बल ठीक है तो यह रहा हमारा question option number a इसका right answer है next question चली start करते हैं आज के questions को सबसे पहला question आता है क्या किसी द्रव के उपर लगने वाला दाब और आयतन को संबंधित करने वाला नियम कौन सा है दोस्तो एक बड़ा ही खतरनाक नियम है कि अगर क किसी liquid का pressure को बढ़ा दिया जाए तो volume उसका कम हो जाएगा ध्यान से सुनना इस नियम को ठीक है यह नियम कहता है कि अगर किसी liquid के pressure को बढ़ा दिया जाए तो उस liquid का volume कम हो जाएगा आयतन कम हो जाएगा similarly यदि pressure को घटा दिया जाए तो volume बढ़ जाएगा यानि कि आप कह सकते हैं प्रेसर जो है वह इनवर्सली प्रपोजनल होता है वॉल्यूम का इनवर्सली प्रपोजनल इसी को कहते हैं कि अगर यह बढ़ेगा तो यह घटेगा यह घटेगा तो यह बढ़ जाएगा ठीक है इनवर्सली प्रपोजनल यह होता है ठीक है और डैरेक्ली प्रपोज है दोस्तों वो यही है कि pressure को बढ़ाने पर volume घटता है और pressure को घटाने पर volume घटता है ठीक है यह pressure और volume का relation ठीक है और इसका final जो हमारा पास में result आयता है वो होता है पी बराबर के भाई भी जहां पर के को यह constant है इसको हम लोग यह भी कह सकते हैं पी इंटू भी यह बराबर होता है के के एक constant है ठीक है हम लोग अभी जाने है ना पी बराबर के भाई भी होता है ठीक है तो वहाँ से यह हमारा result आता है P into V विराबर के हमें बताना है कि ये जो संबंद बता गया pressure और volume का ये संबंद किसका नियम है दोस्तों ये नियम है boil का so the right answer is option number D next question is एक ग्राम पानी का तापमान 14.5 डिगरी Celsius से 15.5 डिगरी Celsius तक बढ़ाने के लिए आवस्यक उस्मा को क्या कहा जाता है दोस्तों इस question में आपको बहुत सारे जानकारियां मिलने वाली है बने रही हमारे साथ चलिए एक एक concept को clear करते हैं दोस्तों कुल दिन पहले मैंने आप लोग को विशिष्ट उस्मा के बारे में बताया था विशिष्ट उस्मा के नहीं पड़ती है उसको हम लोग विशिष्ट उस्मा करते हैं अब किसी अन्य material की बात ना करके मैं पानी की बात करता हूँ पानी की ही बात की जाए पानी का विशिष्ट उस्मा को हम लोग कैसे कैसे वैरी कर सकते हैं कैसे कैसे इसको समझ सकते हैं, समझेगा, पानी का, है तो ये विशिष तुस्मा का ही उदारण, लेकिन पानी के साथ में, जो केस होता, उसको अलग नाम से हम लोग जानते हैं, ये, जो इसका अंसर होगा दोस्तों, वो विशिष तुस्मा ही है, उससे बाहर कुछ भी नहीं है, लेकिन 5.25 डिगीरी सेलुसियस करना हमने अब हमारे पास में हो क्या रहा अपरेशन ये हमारा टेमपरेचर जो बढ़ रहा यह तो एस विशिश्ट उसमा को क्या कहेंगे दोस्तो जब एक ग्राम पानी की बात होती है ठीक है एक ग्राम पानी की बात होती है और उसका temperature ध्यान से देखिए गई सिस्केल को साड़े 14 से साड़े 15 डिगरी से तक बढ़ा जाए तो वो हो जाता है international calorie उसको कहते है so the right answer is option number B अच्छा यहां से एक और question आता है ठीक है question क्या आता है कि पानी की विशिष्ट उस्मा को ठीक है पानी की विशिष्ट उस्मा को कहते हैं हम लोग calorie यनि कि एक ग्राम पानी है ठीक है इसका temperature यदि वन डिगरी सेल्सिस बढ़ा दिया जाए तो यह जो विशिष्ट उस्मा हैगी दोस्तों इसमें कितना temperature देना प काम करता है जहां पर temperature initial temperature 14.5 में रहता है और final temperature 15.5 में रहता है ठीक है राइट अच्छा kilo calorie की यदि बात की जाए तो मैं इसे भी समझा देता हूँ अभी अभी हम लोग क्या किये थे एक ग्राम पानी लिए थे ठीक है और उसका temperature को 14.5 से 15.5 तक बढ़ा दिये थे ठीक है इ एक ग्राम ना ले करके मैं वन कीलो ग्राम पानी ले लूँ ठीक है तो बिल्कुल इसे scale को करने के लिए इसी experiment को करने के लिए temperature 14.5 से 15.5 डिगरे से तक बढ़ाने के लिए जो उसमा देना होगो दोस्तों उसको कहेंगे हम लोग कीलो कैलोरी तो इस एक कॉस्षन से आपके 3-4 questions clear होते हैं इसका proper way में notes बनाई है यह बहुत ज्यादा helpful होने वाले चाहिए अब किसी भी exam के त्यारी कर ले हो next question is किसी वस्तू का भार इनमी से किस उपकरण के द्वारा नापा जा सकता है ज्यादातर बच्चेस में confused रहते हैं साधारन तुला को ले करके जो की right answer नहीं है वस्तू का भार नापने की बात की जारी है weight जो होता है दोस्तों वस्तू का द्रभिमान और गुरुत्वी तु next question is वह न्यूनतम वेग क्या कहलाता है जिससे किसी वस्तू को प्रित्वी की सताय से उपर क्यों फेकने पर वह गुरुत्वी छेत्र को पार कर जाता है और वापस नहीं आता sorry वह न्यूनतम वेग क्या होता है दोस्तों उसको बताना है पहले इसको समझते हैं हम लोग ठीक है मैंने अपने पिछले वीडियो में भी इसे explain किया चलो एक बार फिर से explain कर देते हैं suppose कि कोई एक object है कोई भी object है ए ठीक है इसको प्रित्वी से फेका जाए तो जब इसको यह वापस प्रित्वी के सता पर आके गिरेगा यह होता है गुरुत्वा कर्शन की वज़े से इतना तो आप लोग जानते हैं लेकिन क्या कोई ऐसा वेग नहीं है कि वह वस्तु वापस प्रित्वी पर आई ही नहीं बिल्कुल है इसको हम लोग scientific language में कैसे कह सकते हैं कि क्या कहेंगे दोस्तों उस वेग को कहते हुम लोग पलायन वेग सुधर आइट आंसर इच ऑप्शन नमबर सी नेक्स्ट कोसुन जो है यह है इसमें आप लोग के लिए समझने के लिए बहुत कुछ है प्रित्वी के लिए पलायन वेग का मान क्या होता है पहले इस कोशन को प्रिथवी के लिए पलायन वेग का मान क्या होता है इसका मतलब क्या है प्रिथवी को अगर प्रिथवी से बाहर भेका जाए तो जी नहीं अगर प्रिथवी से किसी ऑब्जेक्ट को बाहर भेका जाए तो उस ऑब्जेक्ट में कितना वेग हम लोग देंगे कि वो पलायन वे के लिए और भी मेंदत करूँ ठीक है मैंने क्या कहा कि पृथवी के लिए पलायनीकर यानी को और कितना वेग उस आपजेक्ट का होना चाहिए कि वो पृथवी के गुरतवा करसन को पार कर जाए धिक है का माँन है दोस्तो एक सेटा को इतना किलोमेंटर ट्रेवेल करना होगा ठीक है तब हुँ प्रित्वी का गुर्टवा कर्शन को पार कर लिएगा राइट नेक्स को सॉरी इसमें जो अगला अगला अप्शन मुझे नजरा रहा है ट्रेवेल करता है तो वह चंदर्मा का गुर्टवा कर्शन पार कर जाएगा चंदर्मा के गुर्टवा कर्शन पर उस वस्तु का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा और यह जो 4.6 किलोमेटर प्रती सेकेंड ने जरा रहा है यह मंगल ग्रह का पलायन वेग है दोस्तो आई चली आगे बढ़ते हैं किसी केशनली में द्रव का चढ़ाओ उसकी त्रिज्ज्या के व्यत क्रमानुपाती होता है यह कौन सानियम है दोस्तो केशनली क्या होता है पहले समझो मान लो कि आपके पास में कोई भी एक ट्यूब है किसी भी प्रकार का चलो एक कटोरा ही मान ल अडिया है क्या अब देखो यह जो अगर मैंगनिसियम का फित्व सब्सक्राइब ही उदारन कहता है तो जिसमें वह लिक्विट भरा रहता है जिसमें वह फियो की तरह लिकविट भरा रहता है थे कह तो ये question हमारा क्या है दोस्तो कि किसी case नली में द्रव का चढ़ाव उसकी त्रिज्या के व्यत क्रमानुपाती होता है या कौन सानियम है ये जो हमारा case नली था दोस्तो जिसमें liquid भरा हुआ था इसमें जो द्रव का चढ़ाई होगा ये व्यत क्रमानुपाती होगा इसकी क्या जितना ज्यादा होगा द्रव उतना कम चड़ेगा उतना कम तेजी से चड़ेगा ठीक है तो यह कौन सा नियम है दोस्तों यह नियम है जूरीन का नियम सुदराइट अंसर इच आपसन नमबर डी इसको याद रखेंगे यह कुर्शन का PCS एक्जाम्स में पहुंच जाद अगला प्रस्ण की तरफ हम लोग बढ़ते हैं किसी उच्च तरंग दैर्ग के प्रकास के द्वारा किसी धातु का उत्सरजित इलेक्ट्रॉन क्या कहला था दोस्तों कल हम लोग जान चुके हैं डॉक्टर आइंस्टीन ने यह खुज करी थी प्रकास का विद्यूत प्रभ ठीक है अब हमें बताना है कि यह जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहा है ठीक है ध्यान से सुनने को यह जो इलेक्ट्रॉन रिलीज हो रहा है उत्सरजित इलेक्ट्रॉन ठीक है इस इलेक्ट्रॉन को नया नाम दिया गया है हलाकि यह इलेक्ट्रॉन ही रहेगा लेकिन इसके इस गुण की वज़े से प्रकास के द्वारा उच शर्जित हो जाने की वज़े से इस Electron को नया नाम दिया गया दोस्तो इस प्रकार की Electron को कहते है फोटो Electron So the right answer is option number B अगले प्रस्ण की तरफ हम लोग मूफ करते हैं यदि कोई गहरी नीली वस्तु को पीले रंग के प्रकास के उपस्तिते में देखा जाए तो वह वस्तु किस रंग का दिखाई देगा गहरी नीली वस्तु को यदि पीले रंग के प्रकास में देखते हैं तो वह पीला रंग क्या करता है उस वस्तु के अंदर उपस्तित जितने भी चाहे बहुत कम भी क्यों नहों काले रंग के जितने भी पदार्थ होंगे जितने भी color होंगे black color का उसको आउशोशित कर लेगा बात बागी सब को reflect कर देगा इसलिए वह वस्तु हमेशा काला रंग न जराएगा ठीक है तो the right answer is option number B next question is बल के दवारा किसी वस्तु को उसी के अक्षमे के पारिता घुमाना क्या कहला था option को समझे हैं मान लोग कि आपके पास में कोई एक object है ठीक है और यह रहा इसका axis ठीक है जरूरी नहीं कि axis ऐसा ही हो तो इसी axis के जरूरी अगर इसको हम लोग move करवाते हैं इस वस्तु को ठीक है मानते हैं इस वस्तु का नाम है AB ठीक है यह AB इस वस्तु का नाम हुए दोस्तो अब इस axis को यदि हम लोग move करवाते हैं किसी भी direction में ठीक है इस direction में मान लोग move करवाते हैं तो यह x यह वस्तु कैसे move कर गा दोस्तो इस तरह से और ये पाट इस तरह से तो इस तरह से जो घुमाते हैं हम लोग किसी वस्तो को उस बल को सारी इस तरह इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है दोस्तो इस प्रक्रिया को कहते हैं बल आगुरू ठीक है जो हम लोग घिरनिया घुमाते हैं ठीक है ये बल गुरुण का एक example है वो भी ठीक है next question is दूरस तस्थानों पर विद्धुच चुम्ब के तरंग भेजने वाले पहले व्यग्यानिक कौन थे आपके पास में options हैं अगले प्रशन की तरफ move करते हैं किसी वस्तु का या साधारन तया द्रव का एक समान तापकरम बनाए रखने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है समझो पहले question को अच्छे से मानलो कि कोई भी एक liquid material है किसी भी object में भरा हुआ है किसी भी बर्थन में भरा हुआ है ठीक है और initially इस liquid material का temperature यदि x degree Celsius है तो लंबे समय तक इसके समान temperature को बनाए रखना है मानलो चार घंटे के बाद भी आप उसका temperature नापते हैं तो वह भी उतना ही नजराता है x degree Celsius तो लंबे समय तक इसका समान ताप गरम बनाए रखने के लिए हम लोग कुछ यूज़ करते हैं दोस्तों क्या यूज़ करते हैं जो उपकरण यूज़ होता है उसको कहते है thermostate ठीक है आप लोग उन्हें नाम सुना होगा thermos flask जो होता है thermos flask एक thermostate की तरह काम करता है उसमें क्या करते है उसमें अगर पानी को गर्म करके रख दिया जाया या चाय को गर्म कर या दूद को गर्म करके रख दिया जाया ठीक है जनरली यह liquid के लिए ही होता है तो लंबे समय तक वो गर्म ही रहता है ठंडा नहीं होता है क्यों ठंडा नहीं होता है क्योंकि thermos flask जो है वो thermos state की भाती काम करता है इसको भी याद रखेंगे आफ लोग next question is international astronomical union ने अंतराश्टरी खगोल वर्ष किस वर्ष में मनाय था दोस्तो ये मनाय गया था अंतराश्टरी खगोल वर्ष 2009 में क्यों मनाय गया था ये भी बताते हैं गैलिलियो के जितने भी खोज हुए थे वो 1609 इस्वी तक हो गये थे ठीक है तो इस खोज के 400 साल पूरे होने की वज़े से ठीक है ये question भी पुछा गया है दोस्तों कितने साल पूरे होने की वज़े से 400 साल पूरे होने की वज़े से International Astronomical Union ने वर्ष 2009 में अंतराश्टरी खगोल वर्ष मनाय था इसको याद रखेंगे बहुत important question ये next question is Fahrenheit पैमाने पर उपरी बिंदू क्या होता है पहले इस question को मैं समझाता हूँ है तो ये एक line का ही लेकिन हर छोटी चीज बहुत खतरनाक होती है दोस्तों ठीक है Fahrenheit पैमाने पर उपरी बिंदू की बात हो रही है अगर कोई भी पैमाना हो अगर वो temperature नाप रहा हो Fahrenheit हो, degree Celsius हो, Kelvin हो, Rumor हो कुछ भी हो ठीक है नीचला बिंदू कहते है उस बिंदू का उस बिंदू को जिसमें हम लोग बर्फ के temperature को नाप सकते है ठीक है चार पैमाने आपको मिलेंगे Fahrenheit है Celsius है Rumor है और Kelvin है ठीक है मैं चारो की बात करता हूँ आप लोग के सामने जो सबसे नीचला बिंदू होता है दोस्तो ठीक है जिसको हम लोग degree Celsius में 0 भी कहते है अच्छे से इसको समझना इसका notes जरूर बनाना दोस्तो जो सबसे नीचला बिंदू होता है इन चारो पैमानों का उस बिंदू से हम लोग बर्फ के ठंडाई को नापते है बर्फ के temperature को नापते है और जो सबसे उपरी बिंदू होता है उसको कहते हाइस temperature ठीक है अब देखो हमारे पास में question क्या है Fahrenheit पैमाने पर उपरी बिंदू क्या होता है पहले इसका answer जानिए Fahrenheit पैमाने का जो उपरी बिं Fahrenheit को maximum Fahrenheit डिगरी Celsius से नापा जा सकता है ठीक है अच्छा एक और चीज में बता दू आप लोगो यदि पूछा जाए कि Fahrenheit डिगरी टेंपरेचर का निचला बिंदू क्या होता है यानि कि Fahrenheit डिगरी Fahrenheit low scale है यह सबसे कम कितना डिगरी टेंपरेचर को नाप सकता है तो सबसे कम कि ज अब मैंने बात करिये आपनों से डिगरी Celsius Kelvin रिमर इन सब की बात करिये मैंने तुम्हें सबको बता दूँ डिगरी Celsius का जो सबसे नीचला बिंदू होता है दोस्तों होता है जिरो डिगरी Celsius और maximum point होता है इसका 100 डिगरी Celsius ठीक है डिगरी रिमर की यदि बात की जाए डिगरी होनी चाहिए रिमर पर हम लोग maximum जो मेजर करते हैं temperature को 80 डिगरी रिमर हो सकता है ठीक है और Kelvin की यदि बात की जायती यह 273 Kelvin से स्टार्ट होता है और लास्ट होता इसमे 373 Kelvin ठीक है 373 Kelvin याद रखेंगे आप लोग बहुत है important scale में ने बताया इससे related एक कुशन तो जरूर आगे बढ़ते हैं वह तापकरम जिस पर प्रदार्थ को तीन की तीनों अवस्थाएं एक साथ संतुलन में रहते हैं उसे क्या करते हैं आपके पास में options हैं Kelvin scale ice point triple fixed point या फिर triple point समझो इस चीज को प्रदार्थ की तीन अवस्थाएं जो होती है ठोस द्रव और gas कोई ना इसा temperature तो जरूर होगा जिसमें वो material ना तो बर्फ हो ना तो पानी हो ना तो गैस हो उस temperature को हम लोग क्या कहेंगे उस temperature को हम लोग कहते हैं triple point so the right answer is option number D next question is boil Charles तथा एवगाडरों के नियमों के संयोजन से इन में से कौन सा समीकरण प्राप्त होता है यह हमें बताना है इसमे इसका right answer है PV बराबर NRT जैसे थोड़ी दरी पहले मैंने आप लोग बताया कि PV यह बराबर के होता है यह boil का नियम था तो boil ने भी अपना एक नियम बताया था प्रेसर और वॉल्यूम से रिलेटेट चार्ल्स ने भी बताया था और अवगाडरों ने भी बताया था तो अव दूंव आपर ठीक है तो प्रेसर और वॉल्यूम को मेजर किया और प्रेसर और वॉल्यूम को मल्टिप्लाई करने के बाद देखा क्या यहां पर अन हो गया टोटल नम्बर आफ अमॉलक्यूल्स जितने भी मॉलक्यूल्स थे उन गैसों के जिसकी में बात कर रहा हूं या liquids के जिसकी में बात कर रहा हूँ उसका total संख्या ये r एक constant और t कहते है temperature को ठीक है और इसको collectively हम लोग pressure volume work भी कहते हैं ठीक है याद रखिएगा इसको next question is किसी भी पदार्थ की उसमा धारिता इसमें से किस बात पर निर्भर करती है पदार्थ का दरब इमान इस पर निर्भर नहीं करती है पदार्थ का बाहर इस पर भी निर्भर नहीं करती है पदार्थ की विशिष्ट उसमा पर उसमा धारिता निर्भर करती है दोस्तों next question is अगले question की बात करते है चार सो डिगरी Celsius याँ उसके ऊपर के ताप मान को नापनी के लिए किस ताप मापी का प्रियोग किया जाता है tiare dessel 9 ये उससे ऊफर के ताप मान को या दिनापनीकी बात की जाए दूस्तों तो विप्रोन प्रियोग किया जाएगा क्यों किया जाका secgen później टो 400 Dis प्रभाव से सबसे कम विस्तारित होता है ओके यह होता है दोस्तों फिलिंट कांच इसका याद रखेंगे आप लोग कुछ-कुछ ऐसे भी questions होते हैं जिसको रटना पड़ता है तो इस question को आप वैसा ही समझो इसको रटना पड़ेगा कांच कौन सा कांच है जो ताप के प्रभाव से सबसे कम विस्तारित होता है दोस्तों अगर कोई भी confusion हो रही आप लोग को किसी भी प्रकार के question में तो आप ल नहीं ले पाओगे ठीक है चली आगे बढ़ते हैं एक अच्छा अवसोसक पदार्थ एक अच्छा विकिरक भी होता है यह हनियम किसका है पहले समझते है question को question क्या बोल रहा है कि अगर कोई पदार्थ किसी भी light को या फिर किसी भी wave को या किसी भी चीज को अच्छे से attract कर है तो एक अच्छा repulsion भी कर सकता है इसका example समझ सकते हैं जैसे sponge आपने नाम सुना होगा उसको पानी में डाल करके हलका दबा दो पानी को attract कर लेगा अब पानी से निकाल करके उसे फिर से दबा दो पानी को release कर देगा तो एक अच्छा और शोशक पदार्थ एक अच्छा व करे कलर की बात करे कोई भी चीज़ को वह एक अच्छा रिपल्सक भी होता है उसको हम लोग को बताना है कि यह किस का नियम है तो यह नियम है दोस्तो किर्चौफ का ज्यादतर बच्चेस में confuse होते हैं जूल का नियम जबकि जूल का नियम यह नहीं है दोस्तो ठीक है अगल अगले प्रसन की तरफ हम लोग मूफ करते हैं सघर माध्यम से विरल माध्यम में जाने पर यदि अपवर्तन कोन का मान 90 डिगरी है तो उसे क्या कहेंगे अगर कोई लिक्विड से लाइट ट्रेवल कर रहे है दोस्तो ठीक है तो यह अपने नॉर्मल से जुख जाता है तो अगर इस का मान 90 डिगरी हो जाता है इस एंगल को क्या कहेंगे दोस्तो इस एंगल को हम लोग कहते हैं critical एंगल या अच्छा एक और बात कभी तो ऐसा मोमेंट आएगा जब ये टोटल एंगल जो है ये टोटल एंगल 90 डिग्री से अब अब हो जाए 90 डिग्री से प्लस हो जाए तो इसी केस में इसी केस में पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है दोस्तों इसको आप लोग याद रखेंगे अ याद रखेंगे जो होते है दोस्तों उसको विद्यूत आवेगों में परिवर्तित करने के लिए माईक्रोफोन का यूज होता है याद रखेंगे आप लोग ठीक है माईक्रोफोन का यूज करते हैं अम लोग राइट जैसे वह सभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं आप महाराश्ट में महाराश्ट के कहां पर महाराश्ट के नागपूर में यह भी याद रखेंगे आप लोग ठीक है चली आगे बढ़ते हैं पेंडूलम घड़ी के अब इसकारक कौन थे आपके आपके पास में से पासकल हाईजन एचडी फॉरेस्ट और इनमें से कोई नहीं यह कुर्शन भी एक्जाम औरियेंटेट है तो मैंने सुचा इसे इसे इंक्लिट कर दूँ यह इसका राइट अंसर दोस्तों आपसन नमबर भी हाईजन तो यह रहे आपके 25 फिजिक्स के कुर् करते हैं आज भर के लिए मुझे छमा करने दोस्तों मेरे तबियत से ही नहीं है चलिए कुर्शन है आप लोगों के लिए किसी वस्तों के समवेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है आपके पास में ऑप्शन से बल वेग त्वरण और द्रविमान इसका राइट अंसर क्य